Good evening, everyone. A very good evening to all of you, bachcho. We are live. We are back on Exam Dost. We are back in the course on signals and system with the lecture number 57, inverse Z transform. तो यार कल हम लोग inverse z-transform के बारे में चर्चा कर रहे थे, दो मेथड्स भी हमने देखे थे, लॉन्ग डिवीजन मेथड और पार्शियल फ्रैक्शन मेथड। ठीक है, पार्शियल फ्रैक्शन में भी मैंने आपको दो तरीके से बताया था, एक बार जब आपको पॉलिनोमियल z inverse में दे रखा हो और एक बार जब आपको पॉलिनोमियल z में दे रखा हो, करेक्ट। और इसके अलावा मैंने आपको क्या बताया था बेटा, लॉन्ग डिवीजन मेथड, जिसमें आपको राइट साइडेड और लेफ्ट साइडेड दोनों तरह का सीक्वेंस निकालना सिखाया था। तो आज वहीं से आगे कंटिन्यू करेंगे, तीसरा मेथड देखेंगे बेटा इनवर्स निकालने का, कॉची रेसिड्यू मेथड। देखो कॉची रेसिड्यू मेथड एक ऐसा मेथड है जो कि आप मैथमेटिक्स के अंदर पढ़ते हो, well while you are evaluating the complex integral. कल आप लोगों ने ये देखा भाई, कल आप लोगों ने ये देखा था कि inverse z transform is given by, कल आपने इक्वेशन देखा था ना इनवर्स z का, ये था, ठीक है, x z z to the power n minus one d z. बेटा ये हमारा कॉची रेसिड्यू मेथड से इस इंटीग्रल की जो वैल्यू आती है, this is basically summation of residue. ठीक है, अब सर ये रेसिड्यू क्या होता है, देखो, for a pole of x z, ये जो फंक्शन है ना इंटीग्रेशन के अंदर x z z to the power n minus one, इसका पोल अगर है at z equal to beta of order m, मान लो m order का एक पोल है at z equal to beta, तो क्या आता है residue, one by m minus one factorial d m minus one by d z m minus one ये होता है। आप ध्यान से सुनिएगा, देखो z, uh, z equal to beta पे अगर एक पोल है, सुनो ध्यान से, z equal to beta पे अगर पोल है ऑफ ऑर्डर m, इसका क्या मतलब होता है कि denominator has a term z minus beta to the power m। तो पहले आपने ना उस टर्म को काटा, z minus beta की पावर m मल्टीप्लाई करके आपने उस टर्म को काटा, फिर m माइनस वन ऑर्डर का डेरिवेटिव लिया, z को बीटा डाला और 1 बाय m माइनस वन फैक्टोरियल से मल्टीप्लाई किया, इससे आपका रेसिड्यू आता है और इसी से आपका inverse z transform भी आएगा। आओ मैं आपको ये मेथड अप्लाई करके दिखाता हूं भाई। जैसे ये देखो z by z minus two का क्यूब, ठीक है, यहां पे हमें क्या दिख रहा है भाई, pole of, pole at, sorry off नहीं, पोल एट, यहां पे दिख रहा है pole at z equal to two of order three. Z equal to two पे एक पोल है बेटा जिसका ऑर्डर है थ्री, करेक्ट। तो अब अगर मैं ये कहता हूं कि xn, अगर मान लो मैं ऐसा कहता हूं दिस विल बी रेसिड्यू, एक ही पोल है ना, समेशन ऑफ रेसिड्यू क्यों बोला था बेटा, अगर एक से अधिक पोल हैं तो हर पोल पे रेसिड्यू निकाल के फिर ऐड करना है, हर पोल पे रेसिड्यू निकाल के फिर ऐड करना है। थर्ड ऑर्डर का है तो भाई टू फैक्टोरियल डबल डेरिवेटिव, और जो पोल है उसे कैंसिल करने के लिए उसी टर्म से मल्टीप्लाई करो, वरना टू रख नहीं पाओगे ना बेटा अगर ये कैंसिल नहीं हुआ, अगर ये टर्म कटेगी नहीं तो z को टू नहीं रख सकते। अब ये बन गया z की पावर n, ध्यान से देखो ये बन गया z की पावर n, तो डबल डेरिवेटिव क्या होगा, ये होगा, N n minus one, z को टू रखा तो x ऑफ n हो गया n n minus one two की power n minus three, n n minus one two की पावर n माइनस थ्री। अब सर इसमें यू एन वगैरह तो आया ही नहीं। देखो अगर आर ओ सी है, अगर mod z less than two है तो माइनस साइन के साथ ये आ जाएगा, ठीक है, क्लियर हुआ। आउटसाइड द पोल है तो यूएन लगा दिया, इनसाइड द पोल होता तो माइनस लगा के u of minus n minus one. समझ में आया ये मेथड? बोलो भाई, समझ में आया ये मेथड? जल्दी बताओ। तो आपको ना पता है ऐसा सिग्नल मिल जाएगा, जैसे सिग्नल मिला है ना, ऐसा सिग्नल मिल जाएगा, आगे यूएन लगाना है या u of minus n minus one लगाना है, वो आरओसी से डिसाइड कर लेना, करेक्ट। चलो भाई अब ये क्वेश्चन है, इसको भी एक बार रेसिड्यू से करेंगे भाई। चलो इस क्वेश्चन को भी एक बार रेसिड्यू से करेंगे। पहले इसको z में ले आओ बच्चों, इसको z में ले आओ। देखो मैं दिखाता हूं ट्रांसफॉर्म कैसे करना है। अब एलसीएम ले लो भाई, ऐसे, ठीक है, ये बन गया। चलो अब करो यार, अब लगाओ इस पे रेसिड्यू। अब की बार दो पोल है ना बेटा, अब की बार दो पोल हैं तो दोनों पे रेसिड्यू निकाल के ऐड करोगे। शुभम भाई देखो मुझे एग्जैक्ट क्राइटेरिया तो नहीं पता आई साइट की कंडीशन का, ठीक है, तो ये तो मुझे लगता है कि तो बेटर रहेगा कि तुम गूगल ही अगर करते हो तो ज्यादा अच्छा है।
चलो स्टार्ट करें। तो यहाँ पे क्या है बेटा, दो पोल्स हैं of order 1 at z equal to one by four, z equal to one by three. तो पहले z equal to one by four के लिए निकालते हैं रेसिड्यू, ठीक है। इसके लिए रेसिड्यू क्या होगा आपका, ये तो फर्स्ट ऑर्डर का है तो फैक्टोरियल तो जीरो फैक्टोरियल बनेगा, यानी कि वन, m minus one factorial होता है ना, तो जीरो फैक्टोरियल बनेगा यानी कि वन। डेरिवेटिव भी बनाने की जरूरत नहीं है, बस आपको ये करना है। ये देखो एक z है और एक z की पावर n माइनस वन मिलके बन गया z की पावर n। अब यहां वन बाय फोर रखो, three by four minus five by six, nine minus ten minus one by twelve, minus one by twelve, one by twelve. तो ये तो मुझे लग रहा है यार यही आ रहा है क्या, चेक करना जरा। Three by four minus five by six, three by four minus five by six, twelve का एलसीएम आएगा तो नाइन और माइनस टेन तो माइनस वन बाई ट्वेल्व हुआ, one by four minus one by three तो माइनस वन बाई ट्वेल्व हुआ, ठीक है। तो ये आ गया। अब ये भी फर्स्ट ऑर्डर का पोल है। फर्स्ट ऑर्डर में सबसे बढ़िया बात क्या है कि कोई डेरिवेटिव लेना ही नहीं पड़ता।
अब one by three minus one by four is twelve, one minus one by five by six is one by six, तो one by six one by twelve is two. ये आ गया two into one by three की पावर एन। अब भाई इन्होंने आरओसी दिया है outside the outermost pole, तो आपका एक्स ऑफ एन कितना आ गया बेटा? वो हमें करना पड़ता है अनुज बेटा, जो आप मेथड कह रहे हो जेड से मल्टीप्लाई और डिवाइड करके, वो हमें तब करना होता है whenever we are solving using partial fraction. तो जब पार्शियल फ्रैक्शन जेड में बना रहे होते हैं ना, तो जेड को पहले डिनोमिनेटर में ले जाते हैं, पार्शियल फ्रैक्शन कर लेते हैं, फिर जेड को वापस ले आते हैं, वो तब करना होता है। जेड इनवर्स में पार्शियल फ्रैक्शन करते हैं, कुछ भी नहीं करना होता, सीधे पार्शियल फ्रैक्शन। लेकिन जब आप रेसिड्यू कर रहे हो तो रेसिड्यू में नॉर्मली ही करना है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है भाई। चलो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे आते हैं बेटा, that is your eigen function. तो देखो यार कॉन्टिन्यूअस में तो आपने आइगन फंक्शन देखा ही है, अब मैं आपको डिस्क्रीट में दिखाने जा रहा हूं। तो देखो यार एक डिस्क्रीट टाइम सिस्टम में मैंने इनपुट लगाया है ए की पावर एन। क्या लगाया है? ए की पावर एन। तो मैं कहता हूं कि मेरे सिस्टम का आउटपुट क्या होगा, वाई एन, यहां पे होगा एच के ए की पावर एन माइनस के, ठीक है, H K A to the power N minus K. तो ए की पावर एन को आप बाहर निकाल लो भाई। अब आपका एच जेड क्या फॉर्मूला होता है भाई? हाँ बेटा आज दो क्लास हैं और आज आपका gate का इलेक्ट्रिकल का सिलेबस खत्म हो जाएगा। ये होता है ना यार Z-Transform, ठीक है, ये जो Z-Transform है तो बाय डेफिनेशन ऐसा ही है। अब आपके पास ऊपर जो इक्वेशन आ रही है बेटा, ये जो इक्वेशन आ रही है और ये जो इक्वेशन आ रही है, इनको कंपेयर करना जरा। ये समेशन और ये समेशन सेम दिख रहा है, बस यहां z के बदले ऊपर आ रहा है a, z के बदले ऊपर आ रहा है a, a की पावर n, H Z at z equal to a. तो इसका क्या मतलब हुआ कि जब आपने इनपुट में लगाया बेटा ए की पावर एन, तो आउटपुट में भी ए की पावर एन से कोई फैक्टर मल्टीप्लाई हो के आया। यही तो आइगन फंक्शन की डेफिनेशन होती है ना, बताओ, यही तो आइगन फंक्शन की डेफिनेशन होती है। तो आप कह रहे हो functions of the form a की power n are eigen function of LTI system, are eigen function of LTI system and their output, and their output is a की power n hz at z equal to a, provided, एक कंडीशन भी तो लिखनी पड़ेगी कि z equal to a belongs to ROC of HZ। भाई HZ में आप z को a तो डाल रहे हो, बट किस बेसिस पे? आपने ये कैसे मान लिया कि HZ में आप z को a डाल सकते हो? वो इस आधार पे बेटा कि ये ROC का हिस्सा होगा। ठीक है, तो आपको कैसे पहचानना है कि आइगन फंक्शन से करना है या नहीं करना है भाई? आपको कैसे पहचानना है क्वेश्चन आइगन फंक्शन से होगा या नहीं? अगर क्वेश्चन में फंक्शन दिया है सिर्फ a की पावर n, जैसे 2 की पावर n, 3 की पावर n, तो आइगन फंक्शन का इस्तेमाल करो। अगर a की पावर n के साथ un या u of minus n minus one लिखा है, तब आप नॉर्मली z transform से करो, yz equal to xz multiplied by hz, ऐसे करो। अगर un और u of minus n minus one कुछ भी लिखा है तो z transform का अप्रोच लीजिए। अगर सिर्फ a की पावर n है फॉर ऑल n, तब आप आइगन फंक्शन का इस्तेमाल करें। क्लियर है? दोनों तरह के क्वेश्चन में फर्क पता होना चाहिए। बेस्ड ऑन इनपुट आपको डिसाइड करना है आपका अप्रोच क्या होगा, whether it will be based on eigen function और it will be based on Z transform. हम्म, देखो ये वाला क्वेश्चन हमने कल छोड़ा था ना, चलो बनाओ इसको। ठीक है, चलो इसको मैं बोलता हूं, आपको बनाना है, जस्ट अ मिनट यार, ठीक है, हम्म, इसको आप बनाइए बेटा रेसिड्यू मेथड से। चलिए रेसिड्यू मेथड से करके दिखाओ। चलो बच्चों रेसिड्यू मेथड से करके दिखाएंगे सभी लोग भाई। फोरियर ट्रांसफॉर्म में दिक्कत आ रही है सर, प्रॉपर्टी अप्लाई करने नहीं आ रहा, तो बेटा प्रैक्टिस करो, और इसका तो कोई इलाज नहीं है ना। जब आप कॉन्सेप्ट जानते हो, जितना ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना फिनिश आता जाएगा। अब देखो भाई, यहां पे दो फर्स्ट ऑर्डर पोल्स हैं, और मैंने तो आप लोगों को पहले ही बोला था फोरियर ट्रांसफॉर्म में दिक्कत आती है, ज्यादा प्रैक्टिस करना, ठीक है। नितेश भाई मेरे पास इस चीज का तो कोई जवाब है नहीं हाल फिलहाल में। चलो अब रेसिड्यू निकालते हैं। फर्स्ट ऑर्डर पोल है तो सिर्फ इसको मल्टीप्लाई करके लिमिट डालना है। इसको ऐसे रहने दो या इसको टू ही लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। दूसरा एक्स जेड, ये बचा, ये आ गया minus point five to the power n. अब पहला आरओसी बेटा outside the outer most pole है, तो दोनों में यूएन लगाइए, दोनों में आप यूएन लगाइए, करेक्ट। दूसरा inside the inner most pole है, तो minus u of minus n minus one आएगा। U of minus n minus one के साथ एक माइनस साइन आता है हमेशा। तीसरा बिटवीन टू पोल्स है, तो वन से तो अंदर है लेकिन पॉइंट फाइव से बाहर है, ये लीजिए, तो पॉइंट फाइव से राइट साइडेड और दूसरे वाले से लेफ्ट साइडेड। क्लियर है? बोलो भाई। चलो, xn is causal one, then determine z trans, uh, z trans, inverse z transform होगा ना। यही वाला क्वेश्चन कल डिस्कस कर रहे थे ना, पार्शियल फ्रैक्शन से काफी लंबा जा रहा था, ठीक है। अब एक काम करिए, आप इसको ना कॉची रेसिड्यू मेथड से बनाइए, ठीक है। मैं आपको लिख भी दे रहा हूं आगे, यूजिंग रेसिड्यू मेथड करना जरा इसको। पहले इसे z में कन्वर्ट कर लो z इनवर्स की जगह। चलो भाई, पहले इसको z में कन्वर्ट कर लो z इनवर्स की जगह। शाहरुख भाई अगर अभी तक तैयारी स्टार्ट नहीं की तो अब तैयारी स्टार्ट कर लो, नींव बैच ज्वाइन कर लो, फटाफट अपनी तैयारी में लग जाओ।
Z square तो z की पावर फाइव, आप इसे z plus one z minus one में तोड़ सकते हो ना। तो देखो यहाँ पे सबसे पहली चीज क्या है, pole of order three at z equal to minus one. तो इस पे अगर आप रेसिड्यू निकालने जाएंगे, थर्ड ऑर्डर का है तो सेकंड टू फैक्टोरियल बनेगा और सेकंड डेरिवेटिव बनेगा, और इसे कैंसिल करने के लिए z प्लस वन का क्यूब। देखो किसी भी मेथड से कर लो, ये थोड़ा लंबा तो पड़ेगा ही। अब इसका डबल डेरिवेटिव निकालना पड़ेगा भाई। अब इसका डबल डेरिवेटिव अगर निकालें कैसे इजी पड़ेगा ये सोचें। अगर इसका डबल डेरिवेटिव निकालने में बहुत मेहनत लगेगी यार। क्वोशेंट रूल से निकालते हैं तो काफ़ी लंबा जाएगा, क्योंकि एक डेरिवेटिव के बाद दूसरा डेरिवेटिव भी करना है। चलो क्वोशेंट रूल से ही करते हैं, और क्या करें। देखो d by d z, z की पावर फोर, लॉन्ग डिवीजन से भी बेटा इजी कहाँ जाएगा, लंबा तो उसमें ही पड़ेगा, तीन चार सैंपल तक निकाल पाओगे। हाँ एन प्लस फोर आएगा।
ठीक है, z माइनस वन ये हुआ, नीचे क्यूब बन जाएगा। अब यहाँ पे डबल डेरिवेटिव लेंगे, भाई साहब न्यूमरेटर का डेरिवेटिव तो बहुत ही खतरनाक बनेगा, z की पावर n प्लस फोर, ठीक है, minus n plus four z की पावर n प्लस थ्री, यही बन रहा है ना। अब आप समझ तो गए हो बेटा कैसे करना है, ये लंबी कैलकुलेशन वाला है। अब आप इसके अंदर z की जगह माइनस वन डालिए, ठीक है, z की जगह माइनस वन डालिए, कर लोगे ना आगे भाई?
ठीक है, अब देखो पता है क्या कर सकते हो, ये जो माइनस है ना इससे n प्लस थ्री बना लो, ये जो माइनस है इससे भी n प्लस थ्री बना लो, तो माइनस वन की पावर n प्लस थ्री पूरे में से कॉमन आ जाएगा। ठीक है, माइनस वन की पावर n प्लस थ्री पूरे में से कॉमन आ जाएगा, आगे आएगा माइनस टू की पावर सिक्स। ठीक है, तो आगे डी आई वाई माने डू इट योरसेल्फ, क्योंकि अगर मैं करने लग गया तो आज की क्लास बाकी की छूट जाएगी। ठीक है ना, चलो <clears throat> ये वाला करो, z square minus six z plus twenty five, इसका कोई रूट तो आएगा नहीं। ये वाला जो है वही कॉस वाले से होगा, है ना, ये जो क्वेश्चन है इसको वही हमें कॉस वाले मेथड से करना पड़ेगा। कल कराया था ना एक कॉस वाला साइन वाला। चलो, क्योंकि डिनोमिनेटर में ये जो दिया है z square minus six z plus twenty five, इसके लिए वो ए की power n cos omega naught n वाला लग जाएगा Z-Transform. देखो मैं लिख दे रहा हूं, यहाँ पे क्या आता था z square minus a z cos omega naught, और इसके अलावा क्या आता था बच्चों नीचे जेड स्क्वायर मेरे ख्याल से minus two a z cos omega naught plus a square, यही था ना, a z sine omega naught plus a square, यही तो था। चलो टेम्परेचर मेजरमेंट बेटा एक अलग से नितेश मैंने मैराथन लिया था ट्रांसड्यूसर का, वो सर्च कर लेना उसमें मिल जाएगा। ऐसे सर्च कर लेना Ankit Goyal ट्रांसड्यूसर तो आपको मिल जाएगा वो। चलो ये बनाओ भाई, अब तो मैंने तुम्हें बता भी दिया कैसे बनेगा। पहले इसे पार्शियल फ्रैक्शन में ब्रेक करना होगा भाई, देखो क्या करोगे, ऐसे वाले में पार्शियल फ्रैक्शन ही लगाना, ठीक है। ये हुआ। अब z इक्वल टू वन डालना जरा यार, ऊपर बनेगा फोर्टी और नीचे कितना बनेगा ट्वेंटी, और यहां पे ऐसे कर लो जैसे लैपलास में किया करते हैं ना, सेकंड ऑर्डर के लिए उसके न्यूमरेटर में फर्स्ट ऑर्डर लेते थे, ठीक है। तो two z square b z square minus twelve z plus c z, पच्चीस दूनी पचास, दो और तीन पाँच और दो सात, तीन और चार सात, ठीक है। या न्यूमरेटर सीधे सीधे कंपेयर कर लो ना, six z plus thirty four. तो b तो आ गया माइनस टू क्योंकि z स्क्वायर है ही नहीं, और fifty minus c is thirty four, तो c आ गया सोलह। एक बार चेक भी कर लें, सी माइनस बी हुआ अट्ठारह, तो छः आ जाएगा, ठीक है। ये बन गया ना। अब एक्स जेड कितना हो गया, two z by z minus one plus minus two z square plus सोलह, ये हुआ। अब आप जो इसका डिनोमिनेटर है इसको कंपेयर करो, इसको आप कंपेयर करो इससे जरा, तो a बराबर फाइव आएगा, correct, three by five, omega naught जो बना ना fifty three point one three degree बन गया, ठीक है। ओमेगा नॉट जो बना बेटा fifty three point one three degree बन गया। ये बात क्लियर है? थ्री बाय फाइव आ रहा है ना, सिक्स बाय टेन, ठीक है। अब भाई आपको स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करना है, Z square, तो A Z cos omega naught कितना होगा, थ्री जेड, ठीक है, और A Z sine omega naught कितना होगा, साइन हो जाएगा four by five four Z, ठीक है, ये आएगा। तो minus two Z square minus three Z, but बात है कांस्टेंट के साथ कैसे डील करेंगे, यहाँ पे तो दोनों में जेड आता है, उड़ी बाबा जेड तो इसके साथ भी आएगा। हम्म, ये हुआ, तो इसमें कितना आ गया, minus two Z square plus six Z, बचा हुआ टेन जेड उसको दे दो यार, बचा हुआ टेन जेड आप साइन को दे दो। अब देखो एक्स एन कितना आया, two U N minus two five की power n cos omega naught n U n. यहां पे आना चाहिए था फोर जेड, आ रहा है टेन जेड, तो फोर से मल्टीप्लाई डिवाइड कर लो, sine omega naught n U n, ठीक है, ये आ जाएगा। ये बात क्लियर हो गई? जल्दी बताओ, ये क्लियर हुआ? क्लियर है भाई? चलिए अगला, आ, ये वाला करो जरा, लॉन्ग डिवीजन मेथड से इनवर्स जेड। वैसे किया होगा मेरे ख्याल से, मैंने तुम लोगों को होमवर्क में दिया था। Z by Z minus A आ रहा है ना, तो फर्स्ट वाला पार्ट है राइट साइडेड। राइट साइडेड में क्या करते थे बेटा, जल्दी बताओ, राइट साइडेड में क्या करते थे बोलो भाई? राइट साइडेड में लोएस्ट पावर से लोएस्ट पावर को डिवाइड करते थे, z equal to minus A plus z, decreasing order में, हाँ डिक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करते थे। तो पहले वन से मल्टीप्लाई किया, z आया, सब्ट्रैक्ट किया, कितना आया, ओहो उल्टा लिख दिया मैंने, ए आया। अब ए जेड इनवर्स से मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पे ए आया, सब्ट्रैक्ट किया, ए स्क्वायर जेड इनवर्स आया। अब ए स्क्वायर जेड की पावर माइनस टू से मल्टीप्लाई किया, ऐसे चलेगा। तो एक्स ऑफ एन क्या हो जाएगा बेटा, one plus A Z inverse plus A Z की पावर ए स्क्वायर जेड की पावर माइनस टू प्लस, ऐसे चलता जाएगा एक्स जेड। तो इनके कोएफिशिएंट से एक्स एन बन जाएगा one A A square A cube, तो ए की power n U n, correct, A की पावर एन यू एन ऐसे आ जाएगा। और ऐसे लेफ्ट साइडेड वाले में आप इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज कीजिएगा। आप इसके सेकंड पार्ट में क्या करेंगे, इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करेंगे, तो minus one by A Z, तो ये जेड बना और ये बन गया minus one by A Z square, minus A plus Z है ना। सब्ट्रैक्ट करने के लिए हमने minus one by A Z से मल्टीप्लाई किया, ठीक है। अब ये सब्ट्रैक्ट होके कितना बना, अब इसको आप करेंगे minus one by A square Z square. अब इसको सब्ट्रैक्ट किया, ये बनेगा one by A square Z cube minus one by A cube Z cube, ऐसे ही चलता रहेगा। तो एक्स जेड कितना आ गया, minus Z by A minus Z square by A square minus Z cube by A cube, ऐसे चले जा रहा है। तो यानी एक्स ऑफ एन कितना हुआ, Minus one by a cube minus one by a square और ये जीरो, क्योंकि ये जो z की पावर वन है ये x ऑफ माइनस वन है, z की पावर टू है x of minus two, z की पावर थ्री है x ऑफ माइनस थ्री। तो यहां पे क्या आएगा भाई, वन बाय ए की इंक्रीजिंग पावर बन रही है ना, तो a की पावर n माइनस में, सर माइनस एन नहीं आना चाहिए, नहीं बेटा n ऑलरेडी नेगेटिव में है तो ये वन बाय ए, ए अपने आप बन जाएगा। n ऑलरेडी नेगेटिव है तो आपको a की नेगेटिव पावर नहीं दिखानी है, वो अपने आप n नेगेटिव होने से नेगेटिव पावर बन जाएगी। क्लियर? बोलो भाई यहां तक क्लियर है? चल अब आगे चलते हैं system characterization using Z transform. तो सबसे पहले मैं बात कर रहा हूं कॉजैलिटी की, ठीक है। सबसे पहले मैं बात कर रहा हूं आप लोगों से किस बारे में, कॉजैलिटी के बारे में। हम्म, अब भाई एक सिस्टम कॉजल कैसे होता है, लास्ट वाले साइन का फिर से बेटा, यहां मुझे 16z बनाना था, यहां 6z बन रहा था तो 10z हो गया। साइन वाले में ऊपर 4z आना चाहिए था, A Z sine omega naught आता है, कितना आ रहा है, दस आ रहा है, तो दस से मल-, चार से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दो, दस बाहर निकाल लो, चार से डिवाइड किया, यहां पे चार जेड बन गया, which is A Z sine omega naught. तो चार जेड के हिसाब से मैंने डायरेक्टली ये लिख दिया, डायरेक्टली ये लिख दिया, चार से मल्टीप्लाई डिवाइड किया बेटा, फोर जेड बनाना चाहिए था ना उसके, अ, न्यूमरेटर में। आओ अब एक सिस्टम कॉजल कब कहलाता है, A LTI system is said to be causal if, if its impulse response is a causal signal, ठीक है, that is Hn is zero for all n less than zero. अब आप एक चीज समझिएगा बेटा, Hn अगर राइट साइडेड है, ठीक है, Hn अगर राइट साइडेड है तो इसका आरओसी कैसा होगा, अभी करवा देता हूं राजू भाई। Hn अगर राइट साइडेड है बेटा तो इसका आरओसी कैसा होगा, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। Therefore Hn is right sided and hence ROC is outside outermost pole.
किसका आरओसी? फॉर एच जेड, है ना। Outside the outer most pole आना चाहिए, यूनिट सर्कल नहीं। राजू भाई यूनिट सर्कल कहां से आ गया? आप ये बोलोगे outside the outer most pole आना चाहिए, ठीक है। यूनिट सर्कल की तो हम बात ही नहीं कर रहे, ठीक है। तो ROC should be outside the outer most pole, यही तो कॉजल का होगा। जैसे लैप्लास में आप कहते थे क्या होता है, right of the right most pole, यहां पे outside the outer most pole. ऐसे ही मेरे बच्चों for anti causal system H N होगा left sided, ROC is inside inner most pole, ठीक है। For non causal system H N कैसा होगा, बोथ साइडेड, आरओसी कैसा होगा, एन्युलर रीजन बिटवीन पोल्स, ठीक है। और यहां पे आरओसी किसका देखना है बेटा, एच ऑफ जेड का, सिस्टम के ट्रांसफर फंक्शन का, ठीक है भाई। ये बात क्लियर हो गई। अब जैसे ये देखो क्वेश्चन सेवन जो दे रखा है आपको, इसमें कॉजल नॉन कॉजल बताना है, ठीक है, कॉजैलिटी जज करनी है। अच्छा यहां पे ना एक कंडीशन ये भी होती है, order of N Z must be less than equal to order of D Z. Numerator का ऑर्डर डिनोमिनेटर से कम रहना चाहिए या बराबर रहना चाहिए, ठीक है। बताओ भाई, जल्दी बताओ, पहले वाले का क्या होगा? देखो पहले वाले में order of numerator is greater than order of denominator, अब इससे क्या होता है जब ऐसा हो जाए, सुनना ध्यान से। व्हेन वी डिवाइड या when we perform long division, अगर आप लॉन्ग डिवीजन परफॉर्म करते हो, we get, we get positive powers of z। हमको क्या मिलता है? Positive powers of z, correct. अगर न्यूमरेटर का ऑर्डर ज्यादा है, जैसे यहां सबसे पहले क्या मिलेगा, z की पावर वन मिलेगा, which represent h of n where n is negative. Z की पॉजिटिव पावर h के लेफ्ट साइडेड वाले सैंपल बताएंगे और z की नेगेटिव पावर h के राइट साइडेड वाले बताएंगे। लॉजिक समझो, h ऑफ z को क्या लिखते हो? N equal to minus infinity to infinity h n z की पावर माइनस एन। तो देखो n पॉजिटिव होगा तो z की नेगेटिव पावर आएंगी और n नेगेटिव होगा तो z की पॉजिटिव पावर आएंगी। तो जब न्यूमरेटर का ऑर्डर डिनोमिनेटर से ज्यादा है तो डिवाइड करने पे z की पॉजिटिव पावर आएगी, जिसका मतलब है h के अंदर n की वैल्यू नेगेटिव होगी, यानी लेफ्ट साइडेड सैंपल मिलने लगेंगे। और अगर लेफ्ट में सैंपल लाई कर रहे हैं तो कैसा हुआ सिस्टम? नॉन कॉजल। ये लॉजिक समझे? फिर से सुन लो, न्यूमरेटर का ऑर्डर डिनोमिनेटर से अगर अधिक होता है उस सिचुएशन में z की पॉजिटिव पावर आती है डिवाइड करने पे, और z की अगर पॉजिटिव पावर आने लग गई मेरे बच्चों, तब उस सिचुएशन में क्या होने वाला है? उस सिचुएशन में वो h ऑफ माइनस एन या h की वैल्यू नेगेटिव n पे रिप्रेजेंट करेंगी, यानी h के सैंपल लेफ्ट में आएंगे। H के सैंपल अगर लेफ्ट में आने लग गए, it will become non causal, it will become non causal. ठीक है, सेकंड बताओ, सेकंड बताओ भाई। अब ये देखो इसके पोल्स कहां कहां पे हैं। एक तो z इनवर्स बराबर टू, एक z इनवर्स बराबर वन, है ना। तो पोल्स हैं mod z equal to half, ROC दिया है mod z greater than one, यानी क्या दिया है, आउटसाइड आउटर मोस्ट पोल, है ना। तो ये क्या हो गया, कॉजल। ये क्या हो गया आपका, causal, correct. Second one is your causal. बहुत बढ़िया। अब स्टेबिलिटी पे आते हैं भाई। कॉजैलिटी आई होप सभी लोगों को क्लियर है। जल्दी बताइए, कॉजैलिटी सभी लोगों को क्लियर है? चलो स्टेबिलिटी पे आते हैं। For a discrete time LTI system to be stable, for a discrete time LTI system to be stable, its impulse response h of n must be absolutely summable. Correct बात है, यही तो कंडीशन होती है। जैसे उधर एब्सोल्युटली इंटीग्रेबल होता है, ऐसे इधर एब्सोल्युटली समेबल होता है, राइट। तो मॉड एच एन का सम आना चाहिए फाइनाइट। अब बेटा आरओसी का डेफिनेशन क्या कहता है? Z transform में by definition ROC contains circles of radius r such that ये आ जाए, है ना, और एच एन आर की power minus n is absolutely summable. अब अगर कोई सिस्टम आपका स्टेबल है तो उसके लिए एच एन एब्सोल्युटली समेबल होगा, यानी ये कंडीशन ट्रू होगी, और आरओसी कह रहा है ये कंडीशन ट्रू होगी, माने आरओसी में आर की वो वैल्यूज प्रेजेंट होंगी जहां पे ये सम फाइनाइट आ जाए, और ये सम फाइनाइट आ रहा है, हमें पता है अगर सिस्टम स्टेबल है, सिस्टम स्टेबल है तो ये फाइनाइट आएगा। आरओसी कह रहा है मेरे पास आर की वो सभी वैल्यूज आती हैं जिसमें ये फाइनाइट आ जाए। अगर इस कंडीशन से इस पे जाना है तो यहां आर को वन रखना पड़ेगा। अगर सेकंड कंडीशन से फर्स्ट पे जाना है बेटा तो आर को वन रखना पड़ेगा। और आपको पता है ये वाला सम फाइनाइट आएगा, स्टेबल के लिए ये सम फाइनाइट आएगा, और ये सम तक पहुंचोगे कैसे? आर को वन रख के। ये कह रहा है आर की हर वो वैल्यू जहां ये सम फाइनाइट आ जाए वो आरओसी में है। हम कह रहे हैं अगर ये फाइनाइट आ रहा है माने आर वन रखा गया है, माने R equal to one should also be in ROC. ठीक है, ऑन कंपैरिजन लॉजिक समझे, we can say R equal to one belongs to ROC, that is unit circle. बेटा कॉजल आएगा ना, outside the outer most pole है, एंटी कॉजल क्यों होगा राहुल भाई? एंटी कॉजल के लिए इनसाइड इनर मोस्ट पोल होता ना, एक हाफ है एक वन है, वो कह रहा है वन के बाहर, that is unit circle lies inside ROC, है ना। जैसे लैप्लास ट्रांसफॉर्म में क्या था बेटा, लैप्लास ट्रांसफॉर्म में आपने बोला था J omega axis lies in ROC, J omega axis belongs to ROC for stability. अब जब लैप्लास ट्रांसफॉर्म से Z transform जाते हैं तो जे ओमेगा एक्सिस से क्या बनता है, यूनिट सर्कल। मैंने मैपिंग सिखाई थी ना, J omega axis unit circle पे मैप होती है, देयरफॉर Z transform में यूनिट सर्कल। अगर आपको दोनों का रिलेशन पता है ना तो स्टेबिलिटी कॉजालिटी तो आप वैसे भी कर लेंगे, स्टेबिलिटी और कॉजालिटी तो आप वैसे भी कर लेंगे। तो वहां आप बोलते हो बेटा जे ओमेगा एक्सिस आरओसी में आनी चाहिए, यहां पे यूनिट सर्कल आरओसी में आना चाहिए। <clears throat> फर्स्ट क्वेश्चन बेटा नॉन कॉजल होगा राहुल, पहली पावर आएगी z की वन, अगली पावर आएगी z की जीरो, फिर उसके अगली पावर आएगी z की माइनस वन माइनस टू, यानी z इक्वल z की पावर पॉजिटिव भी आ रही है और z की नेगेटिव पावर भी आ रही है, it will be non causal. ठीक है, अब कॉजल एंड स्टेबल सिस्टम, ठीक है, कॉजल के लिए क्या होता है, ROC must be outside outermost pole, और स्टेबल के लिए ROC must contain unit circle. अब भाई साहब एक चीज सोचिएगा, आरओसी में यूनिट सर्कल आ रहा है और आप बाहर वाले पोल के बाहर का रीजन ले रहे हो, अगर सबसे बाहर वाले पोल से भी बाहर चले जा रहे हो, ध्यान से सुनना, सबसे बाहर वाले पोल से भी बाहर चले जा रहे हो फिर भी यूनिट सर्कल लाई कर रहा है, तो इन दोनों कंडीशन को जोड़ के आप ये नहीं कह सकते कि outermost pole lies inside unit circle. भाई बाहर वाले पोल के बाहर का रीजन जो है उसमें यूनिट सर्कल है, इसका मतलब जो बाहर वाला पोल है वो खुद यूनिट सर्कल के अंदर बैठा है, तभी तो उसके बाहर यूनिट सर्कल है। समझ रहे हो? अगर मैं कहूं कि जैसे कि लेट अस से कि इस तरह समझो, एक बॉर्डर मैंने बनाया, एक पार्क मैंने बनाया, ठीक है, पार्क के बाहर एक बंदा खड़ा है, ठीक है, पार्क के बाहर एक बंदा खड़ा है, तो पार्क वाला रीजन उस बंदे के लिए इंटीरियर कहलाएगा। ऐसे ही सोचो पोल के लिए अगर यूनिट सर्कल बाहर है तो यूनिट सर्कल के पोल अंदर है। ऐसे सोचो अगर पार्क का बॉर्डर किसी बंदे के लिए बाहर है, वो कह रहा है पार्क का बॉर्डर आगे है, बाहर है, तो यानी वो खुद बॉर्डर के अंदर है, है ना। अगर पोल के बाहर है यूनिट सर्कल तो पोल खुद सर्कल के अंदर है। अगर सबसे बाहर वाला पोल आपका यूनिट सर्कल में लाई कर रहा है तो all poles must strictly lie, अगर सबसे बाहर वाला भी अंदर है तो सारे ही अंदर होंगे भाई, जो इनका नेता है अगर वही अंदर चला गया तो सारे ही अंदर होंगे। That is mod of pole less than one, ठीक है, हर पोल का मैग्नीट्यूड वन से छोटा ही आना चाहिए। क्लियर हो गई ये बात? बताओ, लॉजिकली क्लियर हुई ये बात? तो वहां पे आपने क्या बोला था भाई, लेफ्ट हाफ प्लेन, है ना, वहां पे आपने बोला था लेफ्ट हाफ प्लेन। अब बेटा आपका causal and stable Laplace transform में क्या था? लैपलास ट्रांसफॉर्म में कंडीशन ये थी ना, all poles must strictly lie in LHP. जब लैपलास ट्रांसफॉर्म से Z transform पे मैप करते हैं तो LHP को किधर मैप करते हैं? Inside unit circle. तो आप ये नहीं कह सकते कि सारे के सारे पोल यूनिट सर्कल के अंदर लाई करने चाहिए, आप ये भी तो कह सकते हो सारे के सारे पोल आपके यूनिट सर्कल के अंदर लाई करने चाहिए। तो सेम ही तो कंडीशन चल रही है लैपलास और जेड में, अगर हमें मैपिंग पता है तो सेम ही तो कंडीशन चल रही है। अब anti causal, ROC must be inside inner most pole, ठीक है, और यहां पे ROC must contain unit circle, यानी अंदर वाले पोल के अंदर का रीजन लें तो भी उसमें यूनिट सर्कल आना चाहिए, है ना। अंदर वाले पोल के अंदर यूनिट सर्कल आ रहा है तो यानी कि inner most pole lies outside unit circle. अगर इनर मोस्ट पोल के अंदर यूनिट सर्कल है तो inner most pole unit circle के बाहर है, अगर इसके अंदर यूनिट सर्कल है तो यूनिट सर, ये यूनिट सर्कल से बाहर है। Therefore all poles must strictly lie outside unit circle, है ना, strictly lie outside unit circle, या फिर आप ये कह दो mod of pole is greater than one. Again आप लैप्लास से एनालॉजी सोच सकते हो बेटा, वहां पे आपने बोला था राइट हाफ प्लेन में आना चाहिए, और यहां राइट हाफ प्लेन जो होता है वो यूनिट सर्कल से बाहर वाला रीजन होता है, तो आप कह सकते हो यहां पे यूनिट सर्कल से बाहर आना चाहिए। जब वहां राइट हाफ प्लेन में आ रहा था तो यहां यूनिट सर्कल के बाहर आना चाहिए। बात क्लियर हो गई? बोलो भाई, ये बात क्लियर सभी को यहां तक? चलो अब ये क्वेश्चन कह रहा है for different ROCs determine the causality and stability. अलग अलग आरओसी के लिए बेटा कॉजालिटी और स्टेबिलिटी पे चर्चा की जाए, ऐसा हमारे पास रिक्वेस्ट आ रहा है इस क्वेश्चन में। पहले पार्शियल फ्रैक्शन कर लो बच्चों इसका, पहले डिनोमिनेटर को फैक्टराइज करो सबसे पहले तो मेरे भाई। और वैसे पार्शियल फ्रैक्शन की क्या जरूरत है, हमें तो डिनोमिनेटर के फैक्टर्स से ही मतलब है ना। तो इसके पोल्स क्या हो गए, मॉड z बराबर हाफ और वन बाय फोर। तो आर ओ सी वन क्या होगा? अब आप तीनों के बारे में कमेंट कीजिएगा, बताइए तीनों के बारे में कमेंट कीजिए। पिंक वाले स्टेटमेंट में ये वाला कह रहे हो विकास भाई, ये कह रहे हो कि नीचे वाला कह रहे हो, बताओ।
चलो इतने बाकी लोग ये बताओ। नहीं भाई मयंक, ऐसा तो कोई कंडीशन नहीं है कि स्टेबल है तो कॉजल भी होना चाहिए। अभी तो हमने देखा एंटी कॉजल और स्टेबल भी हो सकता है और कॉजल और स्टेबल भी हो सकता है, नॉन कॉजल और स्टेबल भी हो ही सकता है। अब ये देखो, ये इनसाइड इनर मोस्ट पोल है, एंटी कॉजल, और वन बाय फोर के अंदर थोड़ी ना, वन बाय फोर के अंदर थोड़ी ना यूनिट सर्कल आएगा। तो सिद्धार्थ भाई ये अनस्टेबल है, वन बाय फोर के अंदर थोड़ी ना यूनिट सर्कल आ जाएगा। Anti causal and unstable, stable क्यों बता रहे हो पहले वाले को? मुझे ही बल्कि शक होने लगा, वन बाय फोर के अंदर यूनिट सर्कल कैसे आ गया? अब वन बाय फोर से हाफ, दो पोल के बीच में नॉन कॉजल, यूनिट सर्कल का मतलब जिसका रेडियस वन हो, तो रेडियस वन वन बाय फोर से कम कैसे हो सकता है? इसमें भी वन नहीं आएगा, वन बाय फोर से हाफ है, और हाफ से बड़ा यानी outside the outer most pole causal, और हाफ से आगे यूनिट सर्कल आता है, हाफ से आगे ही तो वन आएगा, तो third one is stable and causal. Vikas भाई देखो मैंने ये बोला, वो कह रहा है सबसे अंदर वाला जो पोल है, सबसे कम रेडियस का जो पोल है, उसके अंदर का रीजन आरओसी है। पहली स्टेटमेंट कि जो इनर मोस्ट पोल है, यहां पे पोल किस फॉर्म में होते हैं? सर्कल की फॉर्म में होते हैं। तो जो सबसे छोटे रेडियस का सर्कल है उसके अंदर का रीजन आरओसी है, और हम कह रहे हैं आरओसी में यूनिट सर्कल आना चाहिए। तो सबसे छोटे रेडियस के सर्कल के अंदर का रीजन आरओसी है, उसमें यूनिट सर्कल आना चाहिए, माने यूनिट सर्कल सबसे छोटे सर्कल के भी अंदर है। आप समझो, सबसे छोटे सर्कल के अंदर का रीजन आरओसी है, उसमें यूनिट सर्कल आना चाहिए, माने यूनिट सर्कल सबसे छोटे सर्कल के अंदर लाई कर रहा है, यानी सबसे छोटा सर्कल यूनिट सर्कल के बाहर लाई कर रहा है। अगर सबसे छोटा सर्कल यूनिट सर्कल के बाहर लाई कर रहा है तो बाकी के सारे सर्कल भी यूनिट सर्कल के बाहर ही आएंगे। देखो जैसे मैं दो पोल से समझाता हूं, हमने ये बोला एक एंटी कॉजल सिस्टम के लिए एंटी कॉजल तब होगा जब ये आरओसी बने, ठीक है। अब इस आरओसी के अंदर क्या आना चाहिए आपके पास? यूनिट सर्कल, तभी तो स्टेबल होगा। इसके अंदर यूनिट सर्कल आना चाहिए, ये देखो, फिर ये आपका यूनिट सर्कल हो गया, है ना, ये हो गया यूनिट सर्कल। तो यानी सारे सर्कल या सारे पोल यूनिट सर्कल के बाहर हैं। समझ गए? अब सारे सर्कल या सारे पोल यूनिट सर्कल के बाहर हैं। क्लियर हो गई बात? चलो, कौन से वाला क्वेश्चन का फिगर कह रहे हो? देखो क्वेश्चन का फिगर देख लो भाई। देखो दो पोल हैं, एक वन बाय फोर पे एक हाफ पे है। ये पोल है जिसका रेडियस है वन बाय फोर और ये है one by two, first second third. अब भाई अगर यूनिट सर्कल की बात करोगे, एक ऐसा सर्कल जिसका रेडियस वन होता है वो तो हाफ के भी बाहर ही आएगा ना। चलो ये तुम्हारा है यूनिट सर्कल। तो यूनिट सर्कल कौन से वाले आरओसी में लाई कर रहा है? थर्ड वाले में लाई कर रहा है ना। यूनिट सर्कल थर्ड वाले आरओसी में लाई कर रहा है, करेक्ट। चलो अगला देखो, एच एन का नेचर, एच एन का डिराइव करना है अगर आपके पास ये सारे ऑप्शन है, stable, causal, non causal, anti causal. तो पहले पार्शियल फ्रैक्शन कर लो भाई। सबसे पहले काम क्या करो ना, पहले पार्शियल फ्रैक्शन निकाल लो इसका।
सर मेरे हेडफोन से सिर्फ लेफ्ट साउंड आ रही है, तो बेटा राइट वाले का वायर खराब हो गया और क्या। अब देखो भाई मैं भी शुरू कर रहा हूं, एच जेड बाय जेड बना लो पहले, जेड माइनस थ्री। अब आप इसका पार्शियल फ्रैक्शन करो, पहले हाफ रखो, हाफ माइनस टू कितना हो गया माइनस थ्री बाई टू, और हाफ माइनस थ्री कितना हो गया माइनस फाइव बाई टू। तो माइनस थ्री बाई टू और माइनस फाइव बाई टू ये हो गया दो बटे पंद्रह, नहीं दो बटे पंद्रह नहीं चार बटे पंद्रह। अब टू रखो, थ्री बाई टू और माइनस वन, तीन रखो वन और फाइव बाई टू। अब देखो इसके पोल्स कहाँ कहाँ पे हैं बेटा, z equal to half, two and three. हम्म, अब देखो मैं आपको ना यहाँ पे इसका डायग्राम बना के दिखा देता हूं। यहाँ पे चार आरओसी बनेंगे, तीन पोल हैं तो। एक तो देखो हाफ रेडियस का सर्कल आए छोटा सा, एक दो रेडियस का सर्कल आएगा, एक तीन रेडियस का सर्कल आएगा, ये हो गया। ये एक पोल है हाफ, ये टू और ये थ्री, फर्स्ट सेकंड थर्ड और फोर्थ। ठीक है, ये क्लियर है? ए का वैल्यू रॉन्ग है, अरे पंद्रह है, पांच लिखा रह गया, दो बाय पंद्रह, एक सेकेंड रुकना, थ्री बाय टू और यहां पे आया फाइव बाय टू, क्यों चार बाय पंद्रह ही तो आ रहा है यार, नीचे पंद्रह बाय चार बन रहा है ना। Half minus two is minus three by two और half minus three is minus five by two, तो नीचे फिफ्टीन बाय फोर बन रहा है तो फोर बाय फिफ्टीन आना चाहिए ना यार, बताओ फोर बाय फिफ्टीन ही तो आएगा।
भाई मेरे को लग रहा है ना तुम लोगों ने z हटाया नहीं है ऊपर से, इसीलिए तुम लोग का गलत आ रहा है। हाँ होशियार चंद, z तो हटा लो, बताया तो था पार्शियल फ्रैक्शन करते हुए ऊपर का z हटाते हैं। देखो इंटेलिजेंट लोग, ये आ रहा है, ये देखो z by z minus three. अब भाई सबसे पहले बोल रहा है स्टेबल, स्टेबल का मतलब है यूनिट सर्कल आना चाहिए। मुझे बताओ कि यूनिट सर्कल कौन से आरओसी में आ रहा है, बताओ। स्टेबल का मतलब है यूनिट सर्कल आना चाहिए, यूनिट सर्कल इनमें से कौन से आरओसी में आ रहा है, बोलो फटाफट। यूनिट सर्कल आएगा बेटा हाफ से टू वाले में, यानी सेकंड में, हाफ से टू आएगा ना, वन रेडियस हाफ से बड़ा है और टू से छोटा है, ठीक है। कॉजल माने, कॉजल माने फोर्थ वाला, outside outermost pole. Non causal दो हो सकते हैं, सेकंड भी और थर्ड भी, क्योंकि बिटवीन टू पोल्स होता है। और एंटी कॉजल फर्स्ट वाला, एंटी कॉजल फर्स्ट वाला। तो जब ए पार्ट करते हैं, अब क्लियर है यूनिट सर्कल का विजुअलाइजेशन। हाफ से टू लेना है, हाफ से बाहर ले रहे हो, टू से अंदर ले रहे हो, और थ्री से भी अंदर में ही रहोगे। जब टू के अंदर हो तो थ्री के भी तो अंदर ही होगे, ठीक है। चलो सेकंड वाले में क्या है भाई, कॉजल है, mod z greater than three, outside the outermost pole, तो सारे सिग्नल तुम्हारे राइट साइडेड हो जाएंगे, ठीक है। ये हो गया।
सी, सी में देखो दो हो सकता है, सेकंड और थर्ड। सेकंड कौन सा है? सेकंड तो सेम एज ए आ जाएगा, ठीक है। थर्ड वाला निकाल देते हैं, यानी टू से लेके मॉड जेड थ्री तक, टू से थ्री है ना। सेकंड तो सेम एज फर्स्ट आ जाएगा, ए पार्ट आ जाएगा। टू से बाहर हो तो बेटा हाफ से भी बाहर ही हो, टू से अगर बाहर हो तो हाफ से भी बाहर ही हो। फिर टू से बाहर हो तो minus two by three, two की पावर एन यू एन, और थ्री से अंदर हो और लास्ट पार्ट है तुम्हारा D, fourth mod Z less than half. Anti causal है ना, तो अंदर के भी अंदर, तो सभी से अंदर में हो तो माइनस चार बाय पंद्रह हाफ की पावर एन प्लस दो बाय तीन, ठीक है, माइनस दो बाय पांच, ये आएगा। क्लियर? चलो अगला देखो भाई, स्टेबिलिटी बताना है। चलो फटाफट, कॉजल सिस्टम दे रखा है, स्टेबिलिटी की बात कर रहा है, जल्दी बताइए। चलो देखें, Z transform ले लो भाई, अब कॉजल है और साथ में बोल रहा है स्टेबल भी होना चाहिए। बात को समझिएगा, कॉजल है और स्टेबिलिटी की बात कर रहा है तो आप कहोगे सारे पोल अंदर लाई करने चाहिए यूनिट सर्कल के। भाई कॉजल और स्टेबल सिस्टम का तो यही कंडीशन होता है ना, कॉजल तो पहले से ही है और स्टेबिलिटी के बारे में हमसे पूछ रहा है, तो यहाँ पे पोल क्या आया, तो mod z equal to one, तो mod z equal to two lies outside unit circle, तो ये हो गया अनस्टेबल। समझे? कॉजल के साथ स्टेबल होने के लिए, कॉजल के साथ स्टेबल होने के लिए आपके सारे पोल यूनिट सर्कल के अंदर आने चाहिए। ये आर्ट भाई लग रहा है काफी पीछे चल रहे हैं, अभी भी कह रहे हैं दो बाय पंद्रह ही आएगा। चलो ये बताओ जरा, कॉजालिटी एंड स्टेबिलिटी, जल्दी से बोलो भाई, कॉजालिटी एंड स्टेबिलिटी। पहले वाला क्या है भाई, आउटसाइड द पोल है, कॉजल है और अनस्टेबल है, क्योंकि 1.2 के आगे तो यूनिट सर्कल नहीं आ सकता, यूनिट सर्कल तो 1.2 के अंदर ही आएगा ना। और लेस देन 0.8 एंटी कॉजल, पोल के अंदर है, और इसमें भी यूनिट सर्कल नहीं आ सकता, यूनिट सर्कल 0.8 के बाहर होता है, तो एंटी कॉजल एंड अनस्टेबल। बेटा लैपलास डिस्क्रीट का कैसे निकालोगे अभिनव भाई? अभिनव भाई पूछ रहे हैं क्वेश्चन नंबर 10 लैपलास से हो जाएगा क्या? बट डिस्क्रीट का लैपलास कैसे निकालेंगे? लैपलास तो सिर्फ कॉन्टिन्यूअस के लिए डिफाइंड है। ठीक है भाई, क्लियर हो गई यहां तक कहानी? जल्दी बताइए सभी लोग, मजा आ रहा है? क्लियर है एकदम बढ़िया तरीके से, लैपलास से रिलेट कर पा रहे हो सारी चीजें। अब देखो यार, जैसे लैपलास डोमेन में तुम्हारी डिफरेंशियल इक्वेशन होती थी, या ये कह दो कि जैसे तुम्हारी कॉन्टिन्यूअस टाइम में जैसे तुम्हारी कॉन्टिन्यूअस टाइम के अंदर डिफरेंशियल इक्वेशन होती है, ऐसे ही मेरे बच्चों डिस्क्रीट टाइम में क्या होता है, डिफरेंस इक्वेशन होती है। डिस्क्रीट टाइम में क्या होती है आपके पास, डिफरेंस इक्वेशन होती है, ठीक है। तो वहां पे linear constant coefficient differential equation तुमने पढ़ी थी, यहां पे linear constant coefficient difference equation पढ़ते हो। जैसे जो अभी क्वेश्चन नंबर टेन करके आ रहे हो वो वही तो है, linear constant coefficient difference equation. सबके कोएफिशिएंट कांस्टेंट थे, वो टर्म सारी लीनियर थी और डिफरेंस इक्वेशन बन रही थी। अब देखो जब आपको एक डिस्क्रीट सिस्टम दिया जाएगा तो उसके अंदर ना कुछ एलिमेंट अक्सर देखे जाते हैं, जैसे summer x one n, x one n plus x two n, ठीक है। ये आपका होता है एडर या समर। ये तो आप कंट्रोल सिस्टम में भी देखते हो, करेक्ट। फिर ऐसे ही बेटा एक हम लोग दिखाते हैं एम्पलीफायर या गेन। गेन अगर दिखाना होता है ना तो ऐसे दिखा देते हैं। क्या होता है, डिस्क्रीट वाले सिस्टम कभी कंट्रोल में नहीं आते ना, इसलिए डिस्क्रीट पे हमें खासा फोकस सिग्नल में ही रखना पड़ता है, क्योंकि और कहीं मिलेंगे नहीं। तो यहाँ पे आ जाएगा ए एक्स एन। ये क्या हो गया, मल्टीप्लायर कह दो या गेन कह दो या एम्पलीफायर कह दो, कुछ भी कह दो। एम्पलीफायर यूजुअली कॉन्टिन्यूअस टाइम में होता है, इसलिए एम्पलीफायर वर्ड यूज नहीं करते हैं। ऐसे ही एक ब्लॉक होता है बेटा जेड इनवर्स का। आपको प्रॉपर्टी से याद होगा कि जेड इनवर्स कहाँ आता है। जेड इनवर्स तब आता है जब आप वन का डीले लेते हो, करेक्ट। जेड इनवर्स आपका तब आता है जब आप वन का डीले लेते हो। तो ये हो गया x of n minus one, ये हो गया डीले, ठीक है, x of n minus one. अब आपकी इक्वेशन कैसी होती है, डिफरेंस इक्वेशन, ठीक है, डिफरेंस इक्वेशन कैसे होती है, जैसे summation k equal to zero to n, यहां y यानी आउटपुट के डिलेड टर्म्स आएंगे, आउटपुट खुद आएगा और उसके डिलेड वर्जन्स आएंगे, और ऐसे ही राइट हैंड साइड पे इनपुट आएगा और उसके डिलेड वर्जन्स आएंगे।
राइट हैंड साइड पे आपका इनपुट आएगा और इनपुट के भी डीलेड वर्जन्स आपको देखने मिलेंगे। अब यहाँ पे आप क्या करते हो बेटा, इसको सिंप्लीफाई करने के लिए आप दोनों साइड पे ना Z transform लेते हो। अगर आपको ट्रांसफर फंक्शन चाहिए तो आप ऐसे लिखोगे, पहले A naught Y Z, A one Z inverse Y Z, ऐसा करते करते ए एन जेड की पावर माइनस एन वाई जेड। जितना डीले उतना ही जेड की negative power, B one Z inverse X Z, B M Z की power minus M X Z. तो जो आपका ट्रांसफर फंक्शन होता है Y Z upon X Z, वो कुछ ऐसा बनेगा। ये आ गया भाई, समझ में आया कैसे Z transform लेके आप क्या बना सकते हो, ट्रांसफर फंक्शन। क्लियर? तो ये देखो, ये तो मैंने आपको बता ही दिया डीले वगैरह। चलो ये क्वेश्चन देखना जरा, इंपल्स रिस्पॉन्स दिया है बेटा इनिशियली रिलैक्स्ड एलटीआई सिस्टम का, आपसे स्टेप रिस्पॉन्स पूछ रहा है as n tends to infinity. ठीक है, तो देखो भाई एच ऑफ जेड क्या होगा, अगर इसको मैं ऐसे बना के दिखाऊं ना आपको, ये आएगा z by z minus alpha और x of z z by z minus one. ठीक है, क्योंकि आपका एक्स एन यू एन है ना। तो बेटा आप क्या कर सकते हो, अगर Z transform से सॉल्व करना है कि ट्रांसफर फंक्शन जैसे लैपलास में करते थे ना, transfer function multiplied by input is basically your output. अब पार्शियल फ्रैक्शन में तोड़ते समय ध्यान रखिएगा कि z को पहले नीचे ले जाएँ। अब z को जब आप वन रखोगे तो क्या आएगा, one by one minus alpha z minus one, और z को जब अल्फा रखोगे, अल्फा ये हुआ। अब अल्फा तो वन से छोटा है ना बेटा, जल्दी बोलो, ये एग्जाम्पल क्लियर है सबको कि किस टाइप से हमने किया है? जैसे लैप्लास में ट्रांसफर फंक्शन मल्टीप्लाई होता था इनपुट से, ऐसे ही हमने यहाँ पे ट्रांसफर फंक्शन मल्टीप्लाई किया इनपुट से, ओवरऑल फंक्शन बनाया, पार्शियल फ्रैक्शन किया, पार्शियल फ्रैक्शन करने के बाद जेड इनवर्स ले लिया। बताओ क्लियर हुआ? अब इसने n tending to infinity पे पूछा है ना, अल्फा तो वन से छोटा है। देखो जब भी कोई नंबर वन से छोटा होता है बेटा, जब भी कोई नंबर का मैग्नीट्यूड वन से छोटा होता है ना, उसकी पावर में अगर इंफिनिटी जाता है इट बिकम्स जीरो। जैसे हाफ की पावर इंफिनिटी, वन बाय थ्री की पावर इंफिनिटी, ये सब जीरो हो जाते हैं। तो यहाँ पे क्या बचेगा, one by one minus alpha. ठीक है, चलो फिर अगले सेशन में करते हैं ये क्वेश्चंस हम लोग, जो क्वेश्चन थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन है ये अगले सेशन में, या फिर चलो मैं ये ना आपको होमवर्क के तौर पे दे रहा हूं, ये मैं आपको होमवर्क के तौर पे दे रहा हूं, इनको आप लोग ट्राई करना। कल जब असाइनमेंट डिस्कस करेंगे तब डिस्कस करेंगे। इस सेशन में वैसे मैंने आपके लिए कोई असाइनमेंट नहीं रखा है, असाइनमेंट अगले सेशन में ही दूंगा आपको। तो यार ये तीन क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क हैं जो कि कल असाइनमेंट वाले सेशन में डिस्कस होंगे, तो आप लोग सॉल्व कीजिएगा इन्हें। अभी हम लोग अगली क्लास स्टार्ट करेंगे सिक्स थर्टी फाइव पे, ठीक है, सिक्स थर्टी फाइव पे करेंगे। यूनिलेटरल Z-Transform कराऊंगा, उसकी properties, initial value theorem, final value theorem, delay का प्रॉपर्टी, ये सारी चीजें हम लोग अगले सेशन के अंदर देखने वाले हैं, ठीक है। चलिए तो सिक्स थर्टी फाइव पे मिलेंगे भाई, टाइम याद रखिएगा, ये GATE इलेक्ट्रिकल का लास्ट सेशन होगा, ठीक है। वाईजेड का सेकंड स्टेप, सेकंड स्टेप में क्या हुआ बेटा, ये वाला कह रहे हो, H Z into X Z किया तो ये मल्टीप्लाई हो गए दोनों, फिर z को नीचे लेके गए पार्शियल फ्रैक्शन करने से पहले, z by z minus one, z minus alpha. इसका अगर कोएफिशिएंट निकालना है, z को वन रखो, one by one minus alpha, और इसके लिए z को अल्फा रखो, alpha by alpha minus one, ये इनके कोएफिशिएंट आ गए। ठीक है सिद्धार्थ भाई। अब इसके बाद अल्फा वन से छोटा था तो वन माइनस अल्फा कॉमन ले लिया, यहां अल्फा माइनस वन आ रहा था इसीलिए बीच में आ गया माइनस, बीच में आ गया माइनस। ठीक है, चल, सो थैंक यू एवरीवन। 6:35 पे हम लोग मिलते हैं। Plus z by two alpha, अब मैंने चलो बता तो दिया ये कैसे आएगा। चल ठीक है भाई, थैंक यू एवरीबॉडी।